दोस्तों, property India चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मेरे चैनल के माध्यम से मैं कोशिश करता हूं कि हर एक मिडिल क्लास फैमिली के लिए उनको उनके बजट का घर दिखाऊं। आज मैं आ चुका हूं Mansarovar पार्क कॉलोनी के अंदर और आपको दिखाने वाला हूं एक बहुत ही शानदार मकान। दोस्तों, साठ गज का ये मकान रहने वाला है और ईस्ट फेसिंग मतलब सन फेसिंग ये मकान रहेगा। और जिस रोड पर है ये बीस फुटा रोड पर आपको ये मकान मिल जाएगा। लोहे के गेट हैं और यहाँ पर दो बाइक की पार्किंग आपको मिल जाएंगी। देख पा रहे होंगे साइड में जीना है और आपको टाइल वर्क मिलने वाला है। साइड में टाइल वर्क है और टाइल वर्क होने का मतलब यह है कि आपका कोई भी सीलिंग या कोई भी सीलन वगैरह का चांसेस ज़ीरो हो जाते हैं। इस तरीके से पूरा ये मकान रहने वाला है। सामने घुसते ही आपको एक चौक मिल जाएगा और साइड में एक बहुत ही शानदार मॉड्यूलर किचन आपको मिल जाएगी और साइड में एक कमरा है, ये लेटरिन बाथरूम आपको मिल जाएगा। इधर भी आपको स्टार्टिंग में एक रूम मिलने वाला है। दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन ये मकान रहेगा जो कि Mansarovar कॉलोनी के अंदर रहने वाला है। बहुत ही वाजिब कॉलोनी है, शानदार कॉलोनी है। और अगर मैं मेन जीटी रोड से अगर बात करूं तो केवल 100-200 मीटर के दूरी पर ये मकान रहने वाला है। ये देखिए, ये पूरी किचन है और ये मकान मैं बता दूं आपको बहुत ही अच्छी तरीके से बनाया गया है। इसमें काफ़ी अच्छी तरीके से पैसा लगाया गया है, आपको कम रेट के अंदर मिल रहा है। ये देख लीजिए, ये अंदर वाला कमरा रहेगा। डोर्स वगैरह आपको अच्छी क्वालिटी के मिल रहे हैं, टाइल्स वगैरह आपको मिल जाएगी। ये रही लेटरिन एंड बाथरूम, इस तरीके से पूरा कम्प्लीटली ये लेटरिन बाथरूम रहेगा। और ये आपको पूरे इस तरीके से नीचे मार्बल का यूज़ किया गया है। अब ऊपर की ओर लेके चलता हूँ आपको। ये कम्प्लीटली जीना रहेगा जो कि हमें फर्स्ट फ्लोर पर ले जा रहा है। दोस्तों बता दूं आपको, ढाई मंजिल का ये मकान रहेगा और सनलाइट के लिए ये पूरी रोशनी के लिए लिया गया है। वैसे सन फेसिंग पूरा घर है तो काफ़ी रोशनी रहती है घर में बिना लाइट्स के भी। ये अगेन मैं आपको दिखा देता हूँ, ये अगेन बाथरूम और लेटरिन यहाँ पर आपको कंबाइंड मिल जाएगी। ये देखिए इस तरीके से, और पूरा टाइल का यूज़ किया गया है, अच्छी टाइल्स का यूज़ किया गया है। और साइड में पूरा हॉल मिल जाएगा, एक बड़ा हॉल आपको मिल रहा है, देख लीजिए इस तरीके से कम्प्लीटली हॉल मिल जाएगा। बाहर की अगर मैं बात करता हूँ, बाहर दिखा देता हूँ क्या माहौल रहेगा। यहाँ कम्प्लीटली अच्छे घर बने हुए हैं पूरी कॉलोनी के अंदर, काफ़ी बढ़िया बढ़िया घर बने हुए हैं। और हॉल देख लीजिए, पूरा अच्छी तरीके से सेटअप वेल मेंटेन ये घर रहने वाला है। अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में मैं नंबर डाल रहा हूँ। और इस घर के मैं रेट भी बताऊंगा, तो video को लास्ट तक जरूर देखिएगा। काफ़ी लोग पूछते हैं कि रेट नहीं बताया, रेट मैं हर video के अंदर बताता हूँ, वो लास्ट में बताता हूँ, तो video को लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा। ये एक और रूम रहने वाला है अंदर का कम्प्लीटली। और इधर भी आपको स्टोरेज के लिए काफ़ी जगह दी गई है, आप स्टोरेज देख सकते हैं, स्टोरेज के लिए काफ़ी जगह है।
साइड में से फिर एक और जीना जा रहा है, ऊपर की ओर चलता हूँ मैं आपको। और यहाँ पर भी सनलाइट के लिए एक अच्छी खासी खिड़की का यूज़ किया गया है। बहुत ही शानदार तरीके से मकान बनाया गया है दोस्तों। ये देखिए, यहाँ पर भी अगर आप देखते हैं तो पूरी आधी छत आपको मिल जाती है और आसपास की बसापत देख लीजिए। मैं जूम करके दिखा रहा हूँ, वो मेन जीटी रोड है जहाँ बस चल रही है। आप देख पा रहे होंगे वो सब जीटी रोड रहने वाली है, बिल्कुल जीटी रोड से एकदम नज़दीक में रहने वाला है ये मकान। ये रहा एक और कमरा जहाँ पर इन्होंने अपने गमले वगैरह रखे हुए हैं। इसको आप बना भी सकते हैं, इसको यूज़ में भी ले सकते हैं। और अब फाइनली चलते हैं बिल्कुल इनके टॉप पर, छत पर चलते हैं। और दोस्तों मैं बता दूं, ये जो मकान है ये Mansarovar कॉलोनी Ghaziabad lal kua के अंदर रहने वाला है। काफ़ी लोग पहुंचते हैं कहाँ पर है Mansarovar, तो Ghaziabad lal kua के पास ये पूरा का पूरा मकान रहेगा। और इसकी रेट की अगर मैं बात करूँ तो 45 लैक्स की डिमांड है, 45 लाख की डिमांड है। बाकी ऑन टेबल जो भी होगा वो कर दिया जाएगा। इस तरीके से पूरी कॉलोनी रहेगी। और यहाँ पर काफ़ी बड़े-बड़े प्रोजेक्ट भी हैं, आप पीछे बिल्डिंग देख पा रहे होंगे, काफ़ी बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं। रेट्स यहाँ पर लैंड्स के काफ़ी हाई हैं ऑलरेडी। यहाँ अगर लैंड लेना चाहते हैं आप तो 100 गज आपको 30 से 35 लाख के अंदर मिलेगा दोस्तों। तो काफ़ी बढ़िया जगह है, बढ़िया लोकेलिटी है, बढ़िया सोसाइटी है। आप डेफिनेटली एक बार विजिट कीजिए, आपको चीज़ें समझ में आएंगी, पसंद आएंगी। और सबसे इम्पोर्टेंट, यहाँ पर आपको रजिस्ट्री तो मिल ही रही है, साथ में दाखिल खारिज भी मिल रहा है। दाखिल खारिज बहुत ज़रूरी होता है किसी भी प्रॉपर्टी के लिए, तो वो भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा। अब दोबारा से मैं आपको नीचे ले जा रहा हूँ। टाइल वर्क का काम किया गया है, पत्थर का काम किया गया है और फोर सीलिंग का काम भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों कोई भी अगर इंटरेस्टेड है, मेरी video के थ्रू आप लोग जानते हैं मैं मिडिल क्लास फैमिलीज़ के लिए ज़्यादातर वीडियोस बनाता हूं। और मकान देखने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए।